दोस्तों मेरे पीछे ये मच्छर भगाने के कुछ उपकरण है इन उपकरणों का अगर आप अधिक इस्तमाल करेंगे तो आपकी त्वचा खराब हो जाएगी आपको सांस संबंधित गंभीर बिमारी हो सकती है आपको आख संबंधित गंभीर बिमारी हो सकती है लगातार जल से और तो और कैंसर जैसा गंभीर रोग हो सकता है अगर आप ये प्रोडक्ट इस्तमाल करते हैं मेरा नाम मित्र प्रकाश है और आज जो वीडियो मैं आपको बताने वाला हूँ वो आपके लिए बेहद ही उपयोगी है उपयोगी इसलिए है क्योंकि आम जन जीवन में आप इस्तमाल करते हैं घर में मच्छर लग रहे हैं बाजार से 60-70 रुपए की एक मशीन खरीद के लाए उसमें कुछ लगाया और उसको करेंट में लगा दिया और आपका घर मच्छर मरना शुरू हो गए अब कल मरना कीजिए जो कैमिकल मच्छरों को मार रहा है वो कहीं न कही आपके नात में भी जा रहा होगा तो जिससे किसी के मृत्य हो सकती है उससे आपका फाइदा तो नहीं होगा इसलिए मैंने सोचा कि इस विशह पर आपको जागरुक किया जाए आप क्या करें क्या ना करें इस वीडियो को देखकर आप आसानी से समझ सकते हैं और आपने द चिसकी साहता से आप जला सकते हैं, इसको करेंट या किसी गर्म चीज पे रखकर धूआ उठाया जाता है, ये सारे प्रोड़क्ट आपने कभी न कभी अपने दैनिक जीवन में इस्तमाल किये होंगे, राजिव दिक्षित को आप जानते होंगे, आयूरवेट से संबंदित ब कोई, टिकिया, अगरबती, लिक्विड इस्तमाल करते हैं, जो कैमिकल से बनाया जाता है, इसमें डी एथलीन, मैलोक्वीन, फॉक्स्वी, फॉक्सकीन, माफ किजेगा गलती से इधर उधर हो जाता हूं, और तीन खराब चीजें, इन तमाम चीजों में खराब चीजें मिल बतरनाक कैमिकल मिलाए जाते हैं, जो इस कैमिकल संबंदित विद्यारती होंगे, उन तीन कैमिकलों को आसानी से समझते होंगे, और इसमें मैं आपको बता देता हूं, ये कहते हैं कि हम अपने छोटे बच्चों के पास ये कैमिकल जला के छोड़ देते हैं, शोध बताते ह ये मच्छर बनाने वाली दमाएं जो होती है शुरुवात में मच्छर का अंत करती है और धीरे-धीरे मनुष्य को मार देती है इसमें एक भी शब्द मेरे नहीं है ये शब्द राजीर दक्षित जी ने कहे है अब इस विशय पर विज्ञान क्या कहता है आईए मैं विज्ञान की भासा में आपको थोड़ा समझाता हूँ विज्ञान में सिड्नी यूनिवर्सिटी के सोध में जो बात निकली है उसमें ये है सिड्नी यूनिवर्सिटी के सोध में कहा गया है विशय शग्यों के अनुसार कि इसमें सिट्रो नेला मिलाया जाता है जिससे मच्छर दूर भागते है दूसरा इसमें किटनाशक होते ह जो मच्छरों को मार देता है ये जो कौाइल होता है इस टिक पहले पाइथेरियम पोस्ट से बनाय जाते थे जबकि आधूनिक में ये पाइरेथ्राइड की इतनाशक जिसमें सिट्रोनॉल जैसे पदार्थ होते हैं ये दोनों मनुष्य के सरीर के लिए नुकसान दायक होते ह अब समझने के कोशिश कीजिएगा अध्यान के अनुस्कार मॉस्कुटो कौइल से निकलने वाला धुआ हमारे शरीर के लिए सिगरेट जितना नुकसान दायक होता है शोध बताते हैं कि एक कौइल द्वारा छोड़ा गया धुआ पचास सिगरेट पीने के बराबर होता है अब समझेगा पिक्चर हाल जैसी जगहों पर या तमाम जगहों पर आपने ये वाला एड़ तो देखाई होगा जिसमें सिगरेट पीना कितना स्वास्ते के लिए हानिकारख है और हर जगा लिखा रहता है कि सिगरेट ना पिए पबलिक प्लेस पे सिगरेट ना पिए ये लेकिन एक कॉायल मच्छर वाला जो आप देखते हैं, जो गुल- senses छाले भी के तरह, उसे हम अपने बच्छों के बगल में जो नोजात होते हैं, एक- Two साल के होते हैं, या अपने परिवार के बगल में जला के छोड़ देते थे हैं, सोचिए एक मच्छर का क्वाइल पचास सिग्रेट के धुएक जितना बराबर नुकसान करता है और मैं समझाता हूँ आपको इससे कितना दिक्कत हो ऐसा नहीं है कि मैं सिर्फ यही बता रहा हूँ आप इसका उपयोग कैसे करें कैसे ना करें वो भी बताऊंगा चलिए कमपनियों के निर क्वाई होती हैं उसका इस्तमाल केवल आवशकता आनुसार करें बच्चों की दूर से पहुच से दूर रखें यह कमपनिया कह रही है और हमारा क्या है घर में बच्चे घूम रहे हैं कच्छुआ चाप अगरवत्ती चल रही है और एकदम उसमें धुआ आ रहा है और उस वो महका हुआ है और उसमें धुआ धुआ हो रहा है लेकिन कमपनिया कह रही है कि बच्चों से दूर रखा जाए मास्किटो रिप्लेंट जो होते हैं उनको आँख मूँ और खुले घावों के संपर्क में ना आ दे दे चोट किसी को लगती है हॉस्पिटल रहता है कहीं को कमपनिया कहती है कि निर्देशा अनुसार इस्तमाल करें क्या कहती है कि कि खड़की आप अपने घर के सारे खड़की दरवाजे खोल दीजीए और उसको एकदम खड़की के किनारे रखीए उसका धुआ आपके पास नहीं आना चाहिए और हम लोग क्या करते हैं खड़की ऐसा व्यापार है कि भारत में सब कुछ बेचा जा सकता है बेचा जाने का मतलब कोई भी कमपनिया विदेश से यहां आती है अपना फर्मूला लेके और इस देश के उस एक्टर को या उस एक्टरेस को पकड़ती है जो इस देश में बड़ा फेमस है और उसको करोणो रुप शेकुमार और अजे देवगंत सब को शामिल कर दी है दो रुपाय का गुटका बेशते हैं क्या आपको कलपना कर सकते हैं ये लोग वो गुटका खाते होंगे क्या आप कलपना कर सकते हैं कि घर में जो लोग इस मॉस्किटो जहरवाला इस्तमाल कर रहे हैं ये लोग करते ह आते हैं और उसके बाद से टीवी चैनलों पर जूम के परचार होता है अख़बारों में परचार होता है और हम लोग खरीद के लाते हैं अपने लिए एक स्लोप वाइजन सस्ती मौत खरीद के लाते हैं और उसका घर में इस्तमाल करते हैं कमपनिया खुद कह रही हैं कि इसे आवशक्ता अनुसार और निर्देशा अनुसार इस्तमाल करना चाहिए ऐसी जगह पर इस्तमाल ना करना चाहिए जहां पर बच्चे ना हो अब क्या कर सकते है सावधानी पूर्वक जो सला है वो मैं आपको बता रहा हूँ सावधानी पूर्वक सला है सबसे बढ़िया आप मास्कुटियों कोयल कितने का खरीदते होंगे सो रुपए डेर सो रुपए का इसके लिए सबसे आसान तरीका बता रहा हूँ घर में जाली लगवा दीजिए सारे खड़कियों पर हजार डेर हजार रुपए लगएगा जाली लगवा दीजिए सो अगर घर में एक दो पौधे लगा दिये तो मच्छर नहीं आएंगे तो समझे ये तीन इस्तमाल करके देखिए अब मच्छर से बचने के लिए ऐसा नहीं है कि कोयल अभी आया है अभी आया थो अभी आया ना बहुत मच्छर तो पता नहीं कितने वर्षों पहले से है तो म मच्छर का जब इस्तमाल मच्छर है तो यानि मच्छर को भगाने के लिए उपाय भी पहले हुआ करता था तो मच्छर को पहले के लोग कैसे भगाते थे आयूरुवेद में इसका क्या जिक्र है वो मैं आपको बताता हूँ तो सुरू से शुरू करता हूँ देखिए अकसर भाग जाय करते थे गाए वाई जहां पली होगी आप अकसर वहां देखता करते थे अब मैं यह नहीं कह रहा हूँ कि अपने घर के आधोनी घर में आप नीम की पत्ती जलाना शुरू कर दे लेकिन नीम के बहुत सारे क्वाइल भी आते है उसका उप्योग आप बाहर अब ही नहीं काटेंगे डेंगू का समय है इसलिए यह जानकारी बड़ी उपलब दायक है और अगर आपकी स्थिती ऐसी है कि आप मच्छर क्या सुलगा सकते है जला सकते है तो आप अपने घर के बाहर नीम की पत्तिया जला सकते है बहुत ही गुड़कारी है और हल्दी का नहाएं तो उस पानी में अगर हल्दी डाल ले तो आपके शरीर पे जो पानी का एक structure बनेगा वो किसी भी कीट पतंगे को अपने आकरमण से बचाने के लिए बचेगा शायद ये जानकारी आपके पास होगी अगर नहीं होगी तो मैं बताता हूँ नहाने से पहले अगर एक शमच अगर हल्दी लगाते हैं अगर पानी में डालते हैं तो उसका जो structure बनेगा शरीर पे एक पानी मला आवरण बनता है ना तौलिया को पोछने के बाद तो शरीर में से हल्दी के महक बदबू तो करेगा माना नीम बदबू करता है हल्दी नहीं बदबू करेगा और पर लगाने से नहीं आते हैं और तो और लहसुन के इस्तमाल से भी मच्छर को दूर भगाया जा सकता है लहसुन को कलियों को चबाने से या लहसुन का बार बार उपयोग करने से भी मच्छर दूर भागते हैं ऐसी बदबू या खुश्बू से मच्छर दूर भागते हैं जो प्रकृती ने हमें दे रखी है जिसका उपयोग हम बहुत करते हैं जैसे नीम, हल्दी और लहसुन ये सारी चीजे अगर अधिक है तो मच्छर वहां आएंगे नहीं गाओं में अगर आप गाओं के होंगे तो आपको पता होगा जिनेरियों में लहसुन टांगा रहता है उस प्यास टांगा रहता है उस जगापे मच्छर नहीं रहते है तो जो मैंने आज आपको बात बताई वो सर्फ इसलिए बताई कि आप अपने घर में स्लो पॉईजन खरीद के ला रहे हैं अगर आप इन चीजों का इस्तमाल नहीं कर सकते हैं तो घर में जाली लगवा सकत हैं वर्तमान समय में डेंगू का कहर चल रहा है और मच्छर हमेशा कोई भी केड़े आपको हमेशा नुकसान पहुचाते हैं लेकिन आप जो शुरुवात में मैंने बताया है जिस चीज से शुरू किया है वो ये था इसी स्ट्रक्चर से मैंने शुरू किया था कि घर में आ रहा था और ये तमाम कंपनियां स्लो पॉईजन मना रही है और ये कंपनियां जिस देश में से बन के आती हैं ये फॉर्मूला आया है उन देशों में ये चीजे बैन है यूरोप और अमेरिका के 55 शपन देशों में ये चीजें पिछले 20 सालों से बंद है वहां के लोग किसी भी क्वाइल सिस्टम का उपयोग नहीं करते हैं मच्छरदानी सफाई और जाली तीन चीजों का ही प्रयोग करते हैं अगर ये तीन चीजे रहेंगी तो मच्छर नहीं आएंगे मेरा नामे दुर्परकाश है ये जानकारी आपको कैसे लगी मुझे कॉमेंट बॉक्स म